राजस्थान में आस्मान से आग बरस रही है, हर दिन गर्मी के तेवर्तीखे होते नजर आ रही है, दिन के साथ साथ रात में भी गर्मी से लोगों का हाल बेहाल है, राज्य के अधिकानच इलाकों में रात को भी गर्म हवा चल रही है, मौसम विभाग ने राज्य के कई जि मंगलवार को प्रदेश में करीब आधा दर्जन जिलों में 45 डिग्री तापमान दर्ज किया गया साथ ही सबसे जादा तापमान शेखवाथी के पिलानी में 47.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया वहीं फतैपूर में 46.9 चूरू में 46.8 डूंगरपूर में 46.2 गंगा नगर में 46.2 बाडमेर में 46 और अलवर में 46 डिग्री सेल्सियस तक अधिक्तम तापमान रिकॉर्ड किया गया राजधानी जैपूर में भी गर्मी के प्रकोप के बीच दिन का तापमान 44.9 डिग्री सेल्सियस और रात का तापमान 34.4 डिग्री सेल्सियस तर्ज किया गया मौसम विभाग ने दिन में गर्मी के साथ अब रात में भी सामान्य से बहुत जादा गर्मी रहने की चितावनी जारी की है मौसम विभाग की वेदर फोरकास्ट रिपोर्ट के अनुसार अगामी 72 घंटों में अधिक्तम तापमान में दो डिग्री के भडोतरी होने की संभावना है आने वाले दो दिनों के लिए राज्य के कई जिलों में हीट वेव तो कहीं भयंकर हीट वेव चलने की चितावनी जारी की गई है वहीं 23 से 24 माई के दोरान जोधपुर, बीकानेर, जैपुर, कोटा वभरतपुर संभाग के कुछ भागों में अधिक्तम तापमान 45 से 48 डिग्री सेलसियस दर्ज होने की संभावना है इसके अलावा आने वाले 4-5 दिन राज्य के कुछ भागों में नियूंतम तापमान भी औसत से 2-5 डिग्री ज्यादा होने की संभावना जुताई गई है सीकर से लोकलिटीन के लिए काजल मनोहर की रिपोर्ट